Hello friends, इस tutorial के अंदर हम लोग सीखेंगे यूनियंस के बारे में, बिटवाइज ऑपरेटर्स के बारे में, बिट फील्ड्स का यूज़ कैसे करें और इन्यूमरेशन के बारे में हम लोग इस tutorial के अंदर सीखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं Union से। यूनियंस क्या होते हैं? आपने अभी अभी स्ट्रक्चर सीखा। स्ट्रक्चर के ज़रिए आप क्या करते हैं, एक नया डेटा टाइप बनाते हैं, एक यूजर डिफाइंड डेटा टाइप बनाते हैं। Union भी कुछ कुछ वैसा ही होता है, लगभग वैसे ही काम करता है, कुछ डिफरेंस होता है, उसको अभी हम देखेंगे। तो Union क्या है? एक वेरिएबल। स्ट्रक्चर क्या होता था? Group of variable. Union क्या है? एक variable that may hold variables of different types and sizes. Union एक वेरिएबल है जो अलग अलग साइज के और अलग अलग टाइप के वेरिएबल्स को स्टोर करके रख सकता है। कैसे, वो भी समझेंगे। Union एक बार में एक डेटा मेंबर पर काम करता है। Union के अंदर भी आप एक से ज़्यादा डेटा मेंबर डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन एक बार में सिर्फ एक डेटा मेंबर ही काम करेगा। Union और स्ट्रक्चर में एक जो बड़ा डिफरेंस है वो क्या है कि जब आप स्ट्रक्चर का कोई वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं तो जितने भी मेंबर वेरिएबल्स स्ट्रक्चर के अंदर होते हैं उनके लिए मेमोरी स्पेस रिजर्व हो जाता है। लेकिन Union के केस में क्या होता है, जितने भी मेंबर वेरिएबल Union के अंदर होते हैं उन सभी में से जो सबसे ज़्यादा स्पेस लेता है सिर्फ उतनी ही स्पेस रिजर्व होती है मेमोरी में, और सभी वेरिएबल उस सेम स्पेस को शेयर करते हैं। सबसे आखिर में आप अपने program के अंदर सबसे आखिर में जिस मेंबर को एक्सेस करेंगे उस मेंबर के लिए मेमोरी में डेटा स्टोर हो जाएगा। Union को आप किस तरह से डिक्लेयर करेंगे? बिल्कुल वैसे जैसे कि आप स्ट्रक्चर को डिक्लेयर करते थे, सिर्फ एक डिफरेंस रहेगा कि यहाँ पर स्ट्रक्चर स्ट्रक्ट कीवर्ड की जगह Union कीवर्ड का यूज आप करेंगे। तो यहाँ पर हमने एक Union डिक्लेयर किया है जिसका नाम है यू टैग। इसके अंदर तीन मेंबर वेरिएबल हैं, इंट टाइप का आई वेल, फ्लोट टाइप का एफ वेल और कैरेक्टर टाइप का सी वेल। हमने यू नाम से एक वेरिएबल भी डिक्लेयर किया जिसका डेटा टाइप क्या है, यू टैग। तो यहाँ पर आप यूज करेंगे Union कीवर्ड का जब भी आप Union को डिक्लेयर करना चाहते हैं। यू टैग नाम है Union का, और I value, F val and C val member हैं यू टैग Union के। तो बिल्कुल वैसे ही जैसा कि स्ट्रक्चर के टाइम पर हम डिक्लेयर करते थे, बिल्कुल वैसे ही Union को भी डिक्लेयर करेंगे। सिर्फ डिफरेंस क्या होगा कि ये तीनों ही वेरिएबल, तीनों ही मेंबर वेरिएबल एक ही मेमोरी स्पेस को शेयर करेंगे, जबकि स्ट्रक्चर के केस में अगर ये तीन वेरिएबल हैं तो तीन अलग-अलग मेमोरी स्पेस इनके लिए रिजर्व रहेंगे। जो भी आप ऑपरेशन अप्लाई करते हैं स्ट्रक्चर्स पे, वो सभी ऑपरेशंस आप Union पर भी अप्लाई कर सकते हैं। आप एक्सेस कैसे करेंगे? Union नेम डॉट मेंबर से, जैसा कि आप स्ट्रक्चर के केस में करते थे, स्ट्रक्चर नेम डॉट मेंबर या फिर Union पॉइंटर एरो साइन मेंबर। बिल्कुल ऐसे ही आप स्ट्रक्चर में भी करते थे, स्ट्रक्चर पॉइंटर एरो साइन और मेंबर। यूनियंस में occur within structures and array. जिस तरह से स्ट्रक्चर को आप एरे के अंदर यूज कर सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही आप Union को भी एरे के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं, स्ट्रक्चर के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो स्ट्रक्चर के अंदर भी यूनियंस का यूज कर सकते हैं। तो हम Union का एक program बनाकर देखते हैं, उसको रन कराएंगे। सबसे पहले हम एक Union डिक्लेयर करते हैं। Union कीवर्ड का आप इस्तेमाल करेंगे। Union का नाम हमने दिया यू टैग और इसके अंदर तीन मेमोरी, तीन वेरिएबल बनाए, तीन मेंबर वेरिएबल बनाए। एक इंटीजर टाइप का आई वेल, एक फ्लोट टाइप का एफ वेल और एक कैरेक्टर टाइप का सी वेल। तो यहाँ पर तीन मेंबर वेरिएबल बने। आप चाहें तो यहाँ पर एक मेंबर डिक्लेयर कर सकते हैं जो ग्लोबली पूरे program में शो होगा, या फिर आप चाहें तो जिस तरह से आप स्ट्रक्चर के वेरिएबल्स को डिक्लेयर करते थे, बिल्कुल ऐसे ही आप Union के वेरिएबल्स को भी डिक्लेयर कर सकते हैं। उसके लिए आप क्या लिखेंगे, Union यू टैग टाइप का एक वेरिएबल जिसका नाम है यू। तो इस तरह से भी आप डिक्लेयर कर सकते हैं। इस program को रन करा के देखते हैं, अगर कोई एरर नहीं है तो इसका मतलब हमने एकदम सही तरह से डिक्लेरेशन की है। कोई एरर नहीं आई तो आप इस तरह से Union का डिक्लेयर कर सकते हैं और Union का वेरिएबल आप इस तरह से बना सकते हैं। आप चाहें तो टाइप डेफ का यूज भी कर सकते हैं Union के साथ में। आप कैसे करेंगे, टाइप डेफ, किस वेरिएबल को हम नया नाम देना चाहते, किस डेटा टाइप को हम नया नाम देना चाहते हैं, Union यू टैग को हम नया नाम देना चाहते हैं। तो Union यू टैग को हमने नाम दिया कैपिटल यू अंडरस्कोर टैग या फिर यू टैग, यू टैग हमने नाम दिया इस डेटा टाइप को। जब आप ये इस तरह से नाम देंगे तो आपको यहाँ पर इतना लंबा डिक्लेरेशन लिखने की जरूरत नहीं है, आप सिंपल यू टैग लिख के भी।